युगो युगो से चल रहा है में, ग्रहे नक्षत्रों का सम है खेव, म्रहमाण में ग्रहे रोज बदलते हैं अपनी जाद, आए जाते हैं आज कौन सी राशी हो की माला माला जै शनी देर प्रिय भखकनू, मैं स्वामी राजशी, शनी पीठ मंदिर इस्ट पटेन लगर नई दिल्ली से आज आपके समक्ष, आज का राशी पल बताने के लिए उपस्तित हुआ हूँ आपको जानकर हादिक प्रसंता होगी कि मैं दस वर्ष की आयू से ही अपने पोजने प्रिताश्री गुरू रजी शिशी जी के निर्देशन में आस्टोलोजी, नियुमरोलोजी और धर्म घंतों का अध्यान करना हूँ तो कैसे रहेंगे आज आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से आज आपको साफ्राम रेना है, जानने के लिए आखिर तक देखते रहें आज का ज्राशी पल आज 31 जनवरी 2020 दिन शुकरवार, माग मास का शुकल बक्षल रहा है और आज 6 तिति दुपेर 3 बचके 51 मिनट तक रहेगी और उसके पश्चात 7 तिति लग जाएगी आज अभी जीत मूरत दुपेर 12 बचके 13 मिनट से लेकर 12 बचके 56 मिनट तक रहेगा इस दौरान किसी भी शुपकारे के शुरुआत करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी आज राहुकाल दुपेर 11 बच के 14 मिनट से लेकर 12 बच के 35 मिनट तक रहेगा इस दोरान किसी विशुप कारे को करने से आप सभी लोग परहिस करें और हमारी इन वीडियो को लाइक करें और अपने परिवार के सदस्यों के साथ और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियो को शेयर करें अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि करक यानी की कैंसर राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बितेगा आज आपके व्यापार के लिए बहुत ही शुब दिन है और आज आप आन दिनों के मुकाबले कई गुना मुनाफ़ा कमाएंगे कस्टोमर्स आज आज आपके बेना प्रयासों के ही आपके पास चल कर आएंगे और यदि अपने अच्छे व्याबार से आप उन्हें अपने से जोड़े रहने के लिए प्रेरेद करते हैं तो इससे आपके व्यापार की उन्नती होना तैह है चांदी और धूत के व्यापारियों को भी आज विशेश तोर पर फायदा होगा आज आपका अपने बिजनस की तरफ किया हुआ कोई भी इन्वेस्ट्रेंट बेकार नहीं जाएगा बलकि आपको कई गुना रिटरंस देगा और आपके इंकम के नए अफसर प्राप्त कर भूंगे यदि आज आपके शतू भी आपके बिजनस को नुकसान पहुचानी की कोशिश करते हैं या कोई योजना बनाते हैं तो उनकी कोई भी योजना आज सफल नहीं होगी प्रिये बाख्योडों यदि आप अपने जीवन में किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप तुरंत ही स्क्रीन पर दियोए नंबरों पर हमें संपर्थ करके गुरू रजुश शीजी से या गुरुमा रुक्मणी से या मुझ से वीडियो कंसल्टेशन या फोन कॉल कंसल्टेशन के माध्यम से अपनी समस्या के लिए उपायों को प्राप्ट कर सकते हैं निश्चित तौर पर हमसे कंसल्ट करने के लिए आपको एक छूटी सी फीज देनी होगी जिसका उपयोग हमारे द्वारा समय समय पर यग्यों महायग्यों के आयोजन करने में हर मंगलवार और हर सन्यवार को प्रसाज वितरन करने में और लड़कियों को फ्री कंप्यूटर एजुकेशन प्रदान करने में उपयोग में आती हैं आज दुर्गा माता जी की ओपासनर करने से और कुआरी कन्याओं की सेवा करने से आपको शुक्फल प्राप्त होंगे करकराशी वालों अगर आपका भागे आपका साथ नहीं दे रहा है आप अपने आपको अनलकी महसूस करते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्र, प्राण पतिष्टित, पुखराज की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए यदि आप स्वयम गुरु रज्मी शिशी जी द्वारा अभी मंत्र अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दियोए नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रज्टनों की अंगूठी को खरीदने से पूर्फ आपको अपनी कुंटली का अध्यर किसी योग के ऐस्ट्रोलाजर द्वारा अवश्य ही करवा लिना चाहिए और यदि आप हम से जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं आप मैं आपको बताने जा रहा हूँ वयच्चमतकारियों पाए जिसे करके आप ये सुनिश्चत कर सकते हैं कि आपके किसी भी इंपोर्टन काले में कोई बादा नहीं आएगी और आप अपने हर काले को सफलता पूर्वक अंजाम दे पाएंगे आज प्राता काल उठकर पवित्र होकर दुर्गा माता की उपासना करें और उसके पश्चात किसी ऐसे मंदर में जाकर जहाँ पर भी मात दुर्गा की प्रतिमा हो आप उनके चड़नों में एक मिट्टी का बना शेर अर्पित करें यदि आप आज इस उबाई को सद्धा पूर्वक करते हैं तो निश्चित तोर पर आपकी मेहनत व्यात नहीं जाएगी और आप अपने हर काले को सफलता पूर्वक अंजाम दे पाएंगे आज का आपका राशी फ़क देखते हुए मैं आपको चार्श चार्ट देता हूँ मेरे नाम संगीता सिंह है कहा देखते हुआ दिल्ली शास्त्री नगर पुरुजी ने मुझे बताया था रिंग्स के लिए मैंने तीन साल पहले वो रिंग्स बनवाई थी तो उसका मुझे अच्छा इफेक्ट हुआ थे एक महिने बाद मुझे असर्दिग्ग्या था उस टाइम पे मैं थोड़ा नहीं कहूंगी बोज़ाद ही प्रवलम में थी लेकिन उसके बाद एक तेड़ साल मैंने बहुत अच्छा टाइम देखा जब मैं आई थी यहां पर तो करजा था मेरे अपर लेकिन उसके बाद मैंने एक देड़ साल में जब जो रिंग्स बन वाई थी गुरूजी के तुरूप तो उसका अच्छा इफेक्ट हुआ था करजा भी उतरा प्लस उस टाइम पर मैं गुरूजी से यह पूछना आई थी के गुरूजी मेरा मकान कभी होगा अपना अभी मैं अपना मकान खरीद लिया है मैंने कई जगा जाकर देखा ऐसे लेकिन मुझे कहीं विश्वास नहीं हुआ यहाँ पर गया कि दोका नहीं लगा सबसे बड़ी चीज़ों रिशूट नहीं है हमारे वेदों, फुराणों, धर्म ग्रन्थों और योद्य शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जान्थे के लिए हमारे द्वारा बनाई गहीं और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देख दिरें